हेलो नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल Target Gurukul में। फ्रेंड्स, जैसा कि आप लोगों को मालूम है कि हम लोग एग्रीकल्चर के प्रीवियस ईयर क्वेश्चन DDU DDU 2020 के क्वेश्चन सॉल्व कर रहे हैं, जिसका फर्स्ट पार्ट हो चुका है। अब हम सेकंड पार्ट लेके आए हैं। फ्रेंड्स, आप लोगों को बता दें कि मैथ के कुछ क्वेश्चन बाकी हैं, जिसका सलूशन जल्द ही आप लोगों को मिल जाएगा। तो फ्रेंड्स, जो लोग हमारे चैनल पर नए हैं उन लोगों से मेरा रिक्वेस्ट है चैनल को Subscribe करके बेल आइकन ज़रूर प्रेस कर दें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। स्टार्ट करने से पहले आप लोगों से एक और बात बता दें कि जो लोग फर्स्ट पार्ट नहीं देखे हैं वो लोग डिस्क्रिप्शन में लिंक है, जाकर देख लेंगे। तो ज़्यादा समय लेते हुए ना, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो जैसा कि पचपन नंबर क्वेश्चन है, नाबार्ड क्या है? What is NABARD? तो फ्रेंड्स, आप लोगों को मालूम होगा नाबार्ड एक बैंक है, नाबार्ड इज ए बैंक। तो इसका करेक्ट ऑप्शन फर्स्ट हो जाएगा। चलिए अगला देखते हैं। अगला पूछ रहा है, भारत में सहकारी समिति अधिनियम कब पारित हुआ? When was the cooperative credit committee act passed in India? तो फ्रेंड्स, जैसा कि आप लोगों को मालूम है, सन 1904 ईस्वी में भारत में सहकारी समिति अधिनियम पारित हुआ। तो इसका करेक्ट ऑप्शन बी हो जाएगा। तो चलिए अगला देखते हैं। अगला क्या बोल रहा है? अगला बोल रहा है, क्षेत्रीय ग्रामीण बैंकों की स्थापना हुई थी। When were the regional rural bank is established? तो फ्रेंड्स, आप लोगों को बता दें 2 अक्टूबर 1975 ईस्वी को इसकी स्थापना हुई थी। तो इसका करेक्ट ऑप्शन ए हो जाएगा। तो चलिए फ्रेंड्स अगला देखते हैं। साख से क्या तात्पर्य है? बचत की धनराशि, अर्जित की धनराशि, उधार की धनराशि, खोई हुई धनराशि। तो फ्रेंड्स, आप लोगों को बता दें कि साख से तात्पर्य है उधार की धनराशि। तो इसका करेक्ट ऑप्शन सी हो जाएगा। तो फ्रेंड्स चलिए अगला देखते हैं। अगला है एग्रीकल्चरल प्रोडक्शन इकोनॉमिक्स इज, यानी कि कृषि उत्पादन अर्थशास्त्र है। तो फ्रेंड्स आप लोगों को बता दें विज्ञान, कला, वास्तविक विज्ञान ये सभी है। तो इसका ऑप्शन नंबर डी करेक्ट हो जाएगा। तो चलिए अगला देखते हैं। अगला बोला है क्षेत्रफल की दृष्टि से भारत देश विश्व में कौन सा स्थान रखता है? तो आप लोगों को बताना है कि क्षेत्रफल की दृष्टि से भारत में, भारत विश्व में कौन सा स्थान रखता है। तो फ्रेंड्स आप लोगों को मैं बता दूं कि क्षेत्रफल की दृष्टि से विश्व में भारत का सातवां स्थान, यानी करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा सी, सातवां स्थान। तो चलिए अगला देखते हैं। अगला है, भारत में जोत का आकार लगातार जा रहा है, यानी कि जो जोत है वो घटता जा रहा है कि बढ़ता जा रहा है कि स्थिर है कि अज्ञात है। तो फ्रेंड्स आप लोगों को बता दें कि जो भारत में जोत का औसत आकार है वो घटता जा रहा है। बी ऑप्शन इसका करेक्ट हो जाएगा। चलिए अगला देखते हैं। अगला है, फार्म बजट कितने प्रकार का होता है? What is the type of farm budget. तो फ्रेंड्स आप लोगों को बता दें कि जो फार्म बजट है वो दो प्रकार का होता है। ऑप्शन नंबर बी करेक्ट हो जाएगा। चलिए अगला देखते हैं। अगला जो है तिरसठ नंबर क्वेश्चन बोल रहा है, चौदह बड़े वाणिज्यिक बैंकों का राष्ट्रीयकरण हुआ था। तो आप लोगों को बताना है कि चौदह बड़े वाणिज्यिक बैंकों का राष्ट्रीयकरण किस सन में हुआ था। तो फ्रेंड्स आप लोगों को बता दें कि 19 जुलाई उन्नीस सौ उनहत्तर, आप लोग याद रखेंगे, ये पूछा जा, जा, जा सकता है क्वेश्चन। तो बी ऑप्शन इसका करेक्ट हो जाएगा। फ्रेंड्स आप लोगों को बता दें कि ये जितने भी क्वेश्चन हैं इन इसको आप लोग ज़रूर रिवीजन करते रहेंगे, क्योंकि क्वेश्चन रिपीट होते रहते हैं। तो चलिए हम अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर चौंसठ। क्वेश्चन नंबर चौंसठ बोल रहा है उत्पत्ति ह्रास नियम लागू होता है। तो फ्रेंड्स आप लोगों को बता दें उत्पत्ति नियम ह्रास सभी में लागू होता है, मछली पकड़ने में, खनन में, भवन निर्माण में, सभी में होता है। चौंसठ का डी हो जाएगा। चलिए अगला देखते हैं। अगला है फ्रेंड्स वायरस जनित बीमारी है। तो फ्रेंड्स जैसा कि आप लोगों को मालूम है ये सब क्वेश्चन हमारे कराए हुए क्वेश्चन है। जो लोग वीडियो नहीं देखे हैं उसका एक प्लेलिस्ट बना दिया गया है Target Gurukul चैनल पर। तो उसमें एग्रीकल्चर के जितने भी क्वेश्चन हैं, जितने भी एमसीक्यू कराए गए हैं, उसको आप लोग ज़रूर देख लेंगे, उसमें से ज़रूर क्वेश्चन मिलेंगे। तो फ्रेंड्स पैंसठ नंबर क्वेश्चन देखते हैं, वायरस जनित बीमारी है। तो आप लोगों को मालूम होगा खुरपका एवं मुंहपका रोग वायरस जनित बीमारी हो, होता है, ये इसका डी ऑप्शन सही हो जाएगा। तो फ्रेंड्स अगला देखते हैं। अगला जो है, अगला बोल रहा है भैंस में प्रजनन परिपक्वता की आयु कितनी होती है, यानी कि जब भैंस भैंस पहली बार प्रजनन की जो आयु होती है वो कितनी होती है? तो आप लोगों को बता दें तीन साल यानी तीन महीना, तीन महीना नहीं सॉरी तीन साल यानी छत्तीस माह हो जाएगा। इसका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा छाछठ का डी हो जाएगा। चलिए अगला देखते हैं। अगला क्या बोल रहा है? अगला बोल रहा है शुद्ध दूध का लैक्टोमीटर पाठ्यांक कितना होता है? तो फ्रेंड्स आप लोगों को बता दें कि शुद्ध दूध का पाठ्यांक जो होता है वो होता है अट्ठाईस से बत्तीस, अट्ठाईस से बत्तीस इसका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा। चलिए अगला देखते हैं। अगला बोल रहा है अड़सठ नंबर, इनब्रीडिंग मीन्स यानी अंतः प्रजनन का अर्थ है संबंधित पशुओं का मध्य समागम, असंबंधित पशुओं के मध्य समागम, दो अलग अलग जातियों के बीच समागम, और डी ऑप्शन है उपरोक्त में से कोई नहीं। तो फ्रेंड्स आप लोगों को बता दें कि संबंधित पशुओं में मध्य समागम होता है, अड़सठ का ए नंबर सही हो जाएगा। चलिए अगला देखते हैं। अगला है फ्रेंड्स, अगला क्वेश्चन जो उनहत्तर है, बकरी के मांस का क्या नाम है? तो फ्रेंड्स आप लोगों को बता दें इसमें बकरी के मांस को चेवन कहा जाता है, चेवन, चेवन जो ऑप्शन में नहीं दिया है इसका ऑप्शन गलत है। आप लोगों को बता दें जो मटन है ये भेड़ के मांस को कहते हैं, भेड़ के मांस को, गाय के मांस को बीफ कहते हैं, आप लोगों को मालूम होगा। और जो है पोल्ट्री ये मुर्गे के मांस को कहते हैं, मुर्गे के मांस को। और जो है बुफेन ये भैंस के मांस को कहते हैं, भैंस के मांस को, भैंस के मांस को बुफेन कहते हैं। चलिए अगला देखते हैं। अगला है सत्तर नंबर क्वेश्चन, पश्मीना, पश्मीना किस पशु से प्राप्त होता है? तो फ्रेंड्स आप लोगों को बता दें पश्मीना जो है ये प्राप्त होता है कश्मीरी बकरी से। ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट ऑप्शन आंसर हो जाएगा। तो चलिए फ्रेंड्स अगला देखते हैं। अगला है गायों में सींग रोधन की क्रिया किस उम्र में की जाती है? छः सप्ताह, पाँच सप्ताह, तीन सप्ताह, एक सप्ताह। तो फ्रेंड्स आप लोगों को बता दें कि जो गायों में सिंगरोधन किया जाता है वो बारह से बारह से पंद्रह दिन में किया जाता है। तो फ्रेंड्स यहाँ ऑप्शन के अकॉर्डिंग एक सप्ताह दिया हुआ है तो ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा ऑप्शन के अकॉर्डिंग। अगर आपको बारह से पंद्रह दिन भी मिलता है तो वो भी लगा सकते हैं, करेक्ट हो जाएगा बारह से पंद्रह दिन। तो फ्रेंड्स यहाँ ऑप्शन के अनुसार आप एक सप्ताह लगाएंगे। चलिए अगला देखते हैं।
अगला है, निम्न में से कौन सा पोषक तत्व शरीर को सर्वाधिक ऊर्जा प्रदान करता है? तो आप लोगों को बताना है कौन सा पोषक तत्व शरीर को सर्वाधिक एनर्जी प्रदान करता है। तो फ्रेंड्स आप लोगों को बता दें फैट, यानी कि ऑप्शन नंबर बी इसका सही हो जाएगा, वसा। तो फ्रेंड्स चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, तिहत्तर नंबर, निम्न में कौन सी भारतीय गाय की दुधारू नस्ल है? आप लोगों को बताना है भारतीय गाय की दुधारू नस्ल कौन सा है। तो फ्रेंड्स इसका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा साहिवाल, साहिवाल इसका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा। फ्रेंड्स ये बता दें हरियाणा, हरियाणा गाय की द्विकाजी नस्ल है, गाय की द्विकाजी नस्ल है, आप लोग इसे नोट कर लेंगे, द्विकाजी नस्ल है। और जो है ये मुर्रा भैंस की नस्ल है, भैंस की दुधारू नस्ल है। और जो बीटल है ये बकरी की नस्ल है, बकरी की। तो फ्रेंड्स चलिए अगला देखते हैं, चौहत्तर नंबर क्वेश्चन। चौहत्तर नंबर क्वेश्चन बोला है गाय में औसत गर्भकाल कितने दिनों का होता है? तो फ्रेंड्स बता दें जो गाय का गर्भकाल होता है दो सौ चौरासी दिन होता है, दो सौ चौरासी दिन, यानी कि ऑप्शन नंबर बी करेक्ट हो जाएगा। और जो तीन सौ दस दिन लिखा है ये भैंस का होता है, भैंस का, भैंस का तीन सौ दस दिन होता है। चलिए अगला देखते हैं। अगला है दलहनी फसलों में नाइट्रोजन स्थिरीकरण होता है, यानी जो दलहनी फसलें होते हैं उसमें नाइट्रोजन स्थिरीकरण किसके द्वारा होता है, आप लोगों को बताना है। तो फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर बी इसका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा, राइजोबियम द्वारा, राइजोबियम द्वारा। चलिए अगला देखते हैं। अगला है धान में खैरा रोग का कारक है। तो आप लोगों को बताना है धान में खैरा रोग किसकी कमी से होता है। तो फ्रेंड्स आप लोगों को बता दें कि जो धान में खैरा रोग होता है वह जिंक की कमी के कारण होता है, जिंक की कमी। तो आप लोगों को मालूम होगा कि जो धान में खैरा रोग है इसके नियंत्रण की खोज सबसे पहले वाई एल नैने ने किया, वाई एल नैने ने किया। तो फ्रेंड्स चलिए अगला देखते हैं। अगला है गेहूं में सिंचाई की सबसे मुख्य अवस्था कौन सी होती है? तो फ्रेंड्स बता दें गेहूं में जो सबसे मुख्य अवस्था होती है वो ताजमूल अवस्था, जिसे सी आर आई स्टेज बोलते हैं, जो बुआई के 21 दिन बाद, 21 दिन बाद आती है।
चलिए फ्रेंड्स अगला देखते हैं। अगला क्या बोल रहा है? अगला बोला है अंधी गुड़ाई की संतुति है, यानी कि आप लोगों को ये बताना है कि अंधी गुड़ाई किस फसल में करते हैं। तो फ्रेंड्स जो अंधी गुड़ाई है इसका शुगर केन, शुगर केन में करते हैं, यानी कि गन्ने में। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन उन्यासी नंबर है, चने की फसल में सिंचाई की संतुष्ट अवस्था बताइए। यानी कि आप लोगों को बताना है कि सिंचाई जो हो, जो है चने में कब करते हैं। तो फ्रेंड्स आप लोगों को बता दें, फूल आने से पूर्व तथा फली बनते समय, यानी कि ऑप्शन नंबर सी करेक्ट हो हो जाएगा। चलिए अब अगला देखते हैं, अस्सी नंबर क्वेश्चन। अस्सी नंबर क्वेश्चन बोला है फ्रेंड्स, नत्रजन स्थिरीकरण के लिए अजोला का प्रयोग किया जाता है, यानी कि जो नाइट्रोजन है उसके स्थिरीकरण के लिए अजोला का प्रयोग किस फसल में करते हैं? तो आप लोगों को बताना है, गेहूं की फसल में, चने की फसल में, धान की फसल में, अरहर की फसल में। तो फ्रेंड्स आप लोगों को बता दें जो अजोला है इसका प्रयोग धान की फसल में करते हैं। तो फ्रेंड्स इसका करेक्ट ऑप्शन सी हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन इक्यासी नंबर बोला है, पौधे से रेशे को अलग करने के लिए रेशे को ढीला करने की प्रक्रिया क्या कहलाती है? तो आप लोगों को बताना है। तो जो है रेशे को ढीला जब करते हैं तो फ्रेंड्स इसका करेक्ट ऑप्शन रेटिंग हो जाएगा, यानी कि रेटिंग कहलाता है। अब आप लोगों को ये बताना है कमेंट बॉक्स में कि रेटिंग की क्रिया किस में की जाती है। ये मैंने एमसीक्यू में क्वेश्चन कराया हुआ है, इस पे जो लोग नहीं देखे हैं वो लोग जाकर देख लेंगे और कमेंट में ज़रूर बताएंगे कि रेटिंग की क्रिया किस में करते हैं। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन बोल रहा है, संकुल और संश्लिष्ट किस्मों को निम्नांकित में से किसमें उपयोग होता है? तो फ्रेंड्स बताना है संकुल और संश्लिष्ट संश्लिष्ट किस्मों का निम्नांकित में से किसमें उपयोग होता है। तो फ्रेंड्स आप लोगों को बता दें कि जो है मक्के में, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। फ्रेंड्स आप लोगों को बता दें कि मक्के का जो बॉटनिकल नेम होता है वो जिया मेज होता है, जिया मेज, आप लोग याद रखेंगे। टू ईयर नंबर जो है मक्के में बीस होता है और इसका उत्पत्ति स्थान जो है मैक्सिको होता है, मैक्सिको। तो फ्रेंड्स इतना मैंने मक्का के बारे में बता दिया, इसको आप लोग याद रखेंगे।
तो चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन बोला है तिरासी नंबर कि धान की नर्सरी में नर्सरी उगाने की डेपोक विधि का प्रादुर्भाव कहाँ से हुआ? तो फ्रेंड्स आप लोगों को बताना है कि डेपोक विधि धान की कहाँ से भारत में आई। तो आप लोगों को बता दें कि जो डेपोक विधि है ये फिलीपींस, फिलीपींस से भारत में आई। चलिए अगला देखते हैं। अगला क्वेश्चन है सोयाबीन का उद्भव कहाँ है, यानी कि ओरिजिन ऑफ सोयाबीन। तो सोयाबीन का सबसे पहले मैं इसका वैज्ञानिक नाम बता देता हूँ, जिसका वैज्ञानिक नाम है glycine max, glycine, glycine max soybean का बॉटनिकल नेम है। तो इसका जो है ओरिजिन प्लेस है, तो फ्रेंड्स इसका ओरिजिन प्लेस चीन है, यानी डी ऑप्शन सही हो जाएगा। चलिए अगला देखते हैं। अगला जो है, अगला पूछ रहा है टमाटर के लाल रंग का कारण है। तो फ्रेंड्स आप लोगों को बता दें जो टमाटर है इसका लाल रंग लाइकोपिन पिगमेंट के कारण होता है, तो इसका करेक्ट ऑप्शन सी हो जाएगा। चलिए अगला देखते हैं। छियासी नंबर क्वेश्चन है फ्रेंड्स, टमाटर की बीज दर ग्राम प्रति हेक्टेयर है। तो फ्रेंड्स बता दें जो टमाटर है इसका बीज दर होता है 400 से 500 ग्राम प्रति हेक्टेयर। इसका ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। चलिए अगला देखते हैं। जो है अगला जो है अगला बोला है सब्जी, सब्जियों की सामान्य आवश्यकता प्रतिदिन प्रति व्यक्ति होती है, यानी जो आई सी एम आर है, I C A M R, I C A M R के अनुसार जो सब्जी खानी चाहिए आपको 300 ग्राम, 300 ग्राम प्रति व्यक्ति खानी चाहिए, प्रति व्यक्ति सब्जी खानी चाहिए। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अट्ठासी नंबर, अट्ठासी नंबर है आलू का कंद परिवर्तित होता है, यानी कि आलू का कंद होता क्या है? जड़ होता है, तना होता है, पत्ती होता है, फूल होता है, किसका रूपांतरण होता है? तो फ्रेंड्स आप लोगों को बता दें जो आलू है ये तना का रूपांतरण होता है, यानी कि ऑप्शन नंबर बी करेक्ट हो जाएगा। चलिए अगला देखते हैं। अगला बोला है नवासी नंबर क्वेश्चन, बैगन का उत्पत्ति स्थान। तो फ्रेंड्स आप लोगों को बता दें origin of brinjal is India, फ्रेंड्स बैगन का उत्पत्ति स्थान भारत हो जाएगा। तो चलिए फ्रेंड्स आज का लास्ट क्वेश्चन देखते हैं। लास्ट क्वेश्चन है, केले में प्रवर्धन के लिए किस भाग का प्रयोग करते हैं? तो फ्रेंड्स आप लोगों को बता दें, जो केला है उसमें सकर्स, सकर्स यानी कि जिसे हिंदी में बोलते हैं अंतर्भूस्तारी का प्रयोग करते हैं, जिसका वजन 500 से 500 से सात, साढ़े सात सौ ग्राम, साढ़े सात सौ ग्राम होता है। तो फ्रेंड्स आज के लिए बस इतना ही। वीडियो कैसा लगा आप लोग कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएंगे। तो फ्रेंड्स अब हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।